मानलो हिंदुस्तान में हिंजुत हिंदुस्तान के एंजिन में 10 सिलिंडर है काम सिर्फ एक सिलिंडर करता है मतब 90% लोग बाहर बैठे हुए है और देख रहे है और उनकी सिस्टम में कोई भागी दारी है भागी दारी है कि उनके सिलिंडर में ना पैट्रोल मिलता है ना मेंटेनेंस होती है ना कोई चेकिंग होती है एक सिलिंडर चोटा सा कर बूलर है कि रहा है कि और सुपरार हो जागा कैसे सुपर बन जाना नब्वे परसेंट लोग सिस्टम के बाहर बेटे हुए हैं उनक उनके हाथ में है, इसके उनके हाथ में है, ग्यान उनके हाथ में है उनका कोई connection नहीं है तो इसलिए है हमने चाहती जन्गरना की बात हुए और भड़ा confusion है भड़ा confusion है देखिए बीजेपी के लोग कह रहें कि वहीं है, देखो हम जाती जन्गरना करेंगे उसमें OBC का section देदेगी जाती जन्गरना सबसे पहले सिरफ महाँ OBC लिखना तक को इमत करेंगे अलग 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 कम्यूनिटीज है हम हर कम्यूनिटी की लिष्ट आए करी बात दूसरी बात हमारे लिए ये सिर्फ सेंसस नहीं है हमारे लिए ये policy making का foundation है मतलब बीव है और हम सिर्फ जाती जन्गरना की बात नहीं करें नहीं करें नहीं क्लिरली कहना चाहता हूं जाती जन्गरना से सिर्फ आबादी पता लगी है वह बहुत जरूरी कदम है क्योंकि भागीदारी से पहले आबादी के बारे में पता होना पड़े तहुए कि भागीदारी का खम विना आबादी के पहुची नहीं सकते मगर अबादी लास्ट कदम नहीं है आप यह मत सोचे कि आइडिया यह है कि वह जाती चंखरना हो गई उसमें सब की इनकी हो गई और बात वहां खतम हो जाए नहीं है यह मेरा विजिन है कि हिंदुस्तान में धन किस प्रकार से बाटा जा रहा है ओपी सीज के हाथ में कितना है वलेतों के हाथ में कितना है मजदूरों के हाथ में कितना है पहली बाद दूसरे बाद हिंदुस्तान की जो इंस्टिट्यूशन है बिरोक्रिसी हो, जुडिशिरी हो, मीडिया हो, इसमें इन लोगों की कितनी भागी गड़ी मत्यवाद हम यह समझना जाते हैं कि कॉंस्टिटूशन ने कहा था कि एक व्यक्ति को एक बोट में लगा, मतलब सारे के सारे हिंदुस्तान की जो सिटिजन्स हैं तो समाज एक समाज, एक जैसे तो हम यह पूछ रहे हैं कि अब सब्तर साल हो गए, कॉंस्टिटूशन हमारे सामने है, इसका समाज पर एफेक्ट पड़ा है, हाँ या ना